भाइयों नमस्कार। भाइयों आज मैं आया हूँ हरिओम भाई के पास और इन्होंने नई गन्ना किस्म ग्यारह जीरो पंद्रह लगा रखी है, जिसकी काफ़ी चर्चाएं चली पिछले साल। और इन्होंने भाइयों केवल नॉर्मल लागत में ये गन्ना बुआई की है और अब तक बिल्कुल नॉर्मल लागत रही। तो इनसे ये जानकारी लेंगे कि जैसे ये काफ़ी चर्चा में रही पिछले साल कि वाकई में किसान हितैषी है या नहीं है, और इन्होंने पी पचानवे भी इसी खेत में लगा रखा है, उसके बारे में भी जानकारी लेंगे। और भाइयों गन्ना देखने में बहुत अच्छा है, तो इनसे टोटल जानकारी लेंगे। हाँ हरिओम भाई, अपना परिचय बता दीजिए पहले।
भाइयों मेरा नाम हरिओम देवल है और गांव का नाम चुचैला खुर्द है, जिला अमरोहा।
जी। जी। जी, आप ये बताइए, आपने ये ग्यारह जीरो पंद्रह की जो बुआई की है, कब की कब की बुआई है ये?
ये है पच्चीस फरवरी के आसपास।
पच्चीस फरवरी। अच्छा, आपने सिंपल विधि से बुआई की थी ये?
ये सिंपल विधि से ही है।
अच्छा, ग्यारह जीरो पंद्रह प्योर है ये।
प्योर है बिल्कुल।
अच्छा, जैसे मैंने आपके गन्ने में देखा, मोटाई भी काफ़ी है, लंबाई भी। थोड़ा सा हाथ ऊपर करके दिखाना। हाँ, लंबाई हाँ उस हिसाब से सही है, जैसी होनी चाहिए।
लंबाई ये देखो। हम्म।
अच्छा, इसमें गिरने की शिकायत बहुत बता रहे हैं किसान।
गिरने की शिकायत इसमें है मगर इतनी नहीं है जितनी समझ रहे हैं।
अच्छा।
ये अभी बंधवाया मैंने, मुश्किल से दस दिन हुए हैं और अभी एक ही बार बंधा है।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, चलो एक चीज़ और दिखाओ, मोटाई दिखाओ गन्ने की।
ये देखो मोटाई इसकी।
भाइयों ये देख लो आपके सामने गन्ने की मोटाई। ऐसे गन्ने मोटाई के पिछले साल इतने देखने को नहीं मिले जितने इस बार गन्ने की मोटाई देखने को मिल रही है। ये देखिए, और प्योर बिल्कुल ग्यारह जीरो पंद्रह है, इसमें ये कोई शक वाली बात नहीं है। और पोरी की लंबाई देखिए कितनी ज़्यादा है। अच्छा, एक जानकारी दो, आपने लागत क्या दी है इसमें? सबसे मेन बात है, किसान सही नहीं बताते वीडियो में, बिल्कुल बढ़िया बात बताओ आप कि क्या क्या लागत दी है इसमें।
लागत मैंने इसमें एम एम पी के गेयर के नीचे बुआई करी थी और इसके बाद एक वैसे ही फिप्रोनिल का स्प्रे कर दिया था।
हाँ जी। हाँ।
और अब जो है मुश्किल से दो महीने पहले मैंने जब कुछ हाथ उठाऊ हो गई थी जब और करा था एक स्प्रे।
हाँ। जी। अच्छा, इंसेक्टिसाइड का ही।
हाँ, इंसेक्टिसाइड का ही। और मैंने इसके अलावा कोई अटेरा फटेरा या कोराजन वगैरह कुछ नहीं लगाई इसमें।
हाँ, कोराजन वगैरह
और
लगाते ही नहीं या इसमें लगाया नहीं आजमाने के लिए?
कोराजन तो अब मैंने दो साल से लगाई नहीं, जब मील से ली थी, मील में लोकल दवाई थी, कोई फ़ायदा नहीं लगा। अड़तीस में लगा के देखी थी, इसमें तो लगाई ना।
हाँ हाँ।
और इसमें तुम देखो कोई भी गन्ना अगर टॉप बोरर का दिख रहा हो, एक भी गन्ना।
हाँ। ना ना, सही बात है आपकी।
हाँ, और अंगोले का रंग देखो,
अच्छा, अंदर को आओ तुम। हाँ, कलर भी शानदार है बिल्कुल।
और देखो कलर कितना बढ़िया। और गन्ना वही मेड़ा नहीं, देखो ये मेड़ा भी, ये देखो कितनी मोटाई है इसकी, और ब्यांत भी देख लो।
हाँ, ब्याज भी काफ़ी है। अच्छा, बिल्कुल ज़मीन उठा के दिखाना थोड़ा सा ये रेता।
और देखो ये ज़मीन जो है बिल्कुल रेता ज़मीन है।
रेते ज़मीन में भी बढ़िया गन्ना खड़ा है।
हाँ, और ये पानी भी जो है वैसे ही ट्रैक्टर का पानी है, ये नहीं कि ट्वेल है पानी बेहयात है।
बिल्कुल। अच्छा। हाँ। अच्छा, एक जानकारी दो, अगर कोई किसान भाई रेते ज़मीन में लगाना चाहे या तकड़ी में, आप क्या सलाह देना चाहेंगे उन्हें?
भाई मैं ये कहना चाहूँगा, ज़्यादा तकड़ी ज़मीन में तो ये डबल भी बनवाना पड़ सकता है, क्योंकि बढ़वार काफ़ी है, इसकी लंबी पोई है अड़तीस की तरह।
हम्म। हाँ।
और हल्की ज़मीन में एक बार भी बंद कर चल जाएगा।
अच्छा। अच्छा जैसे तुमने नॉर्मल लागत लगाई और नए बीज इस साल भी रिलीज़ हो गए, पिछले साल भी रिलीज़ हुए तो ग्यारह ज़ीरो पंद्रह चलने वाली वैरायटी है ज़ीरो दो सौ अड़तीस के मुकाबले?
हाँ बिल्कुल। अड़तीस तो जी किसान भाइयों से मैं ये अपील करूँगा कि इसे तो बोए ना तो ठीक है, क्योंकि अब इस बार रेड रोग आ गया और हर पंद्रह बीस दिन में इसमें टॉप बोरर आ रहा।
हाँ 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 ले
तो इसे तो ना बोएँ तो ठीक है, क्योंकि पूरा खेत सूख रहा, लागत लग रही उसमें ज़्यादा सबसे।
हाँ नहीं सही बात है।
हम्म।
अच्छा जैसे नए बीज आ रहे हैं उनसे बेहतर लगा ये आपको या क्योंकि आपने कई बीज लगाए थे तो उनसे बेहतर लगा या कैसा?
मुझे तो ये पी वी पचानवे से भी कई जगह बेहतर लग रहा, एक तो पास है अल्ली में और जो है रिजेक्ट करना पुणे में कोई ज़्यादा बड़ा फ़ायदा भी नहीं है।
हाँ। नहीं अल्ली में सब जगह पास नहीं है, कुछ मील ले रहे हैं कुछ हाँ।
हाँ कुछ मील ले रहे हैं मगर अपना धनोरा मील तो ले ही रहा है।
अच्छा जैसे आपने ये लगाया अंगोला भी लास्ट तक इसका हरा रहता है जैसे मैंने खेत देखे हैं लेकिन अगर इसे सितंबर अक्टूबर में बुआई करो तो गन्ना गिरने के चांस इसके ज़्यादा रहते हैं।
हाँ बिल्कुल आ रहा रहता। हाँ तो फिर तो डबल बंधवाना पड़ेगा ये।
अच्छा अगर गेहूं कटाई के बाद बुआई करें इसकी?
तो वो भी अच्छा है।
हाँ कल्ले भी ज़्यादा निकलेंगे।
कल्ले भी ज़्यादा निकलेंगे और फिर तो गिनने का कोई मतलब ही नहीं।
अच्छा जमाव की शिकायत बता रहे हैं इसमें किसान भाई।
मैं किसान भाइयों से यही अपील करूँगा कि इसे जो है सूखे में बोकर पानी दें तो बिल्कुल एक एक पच्छी जमेगी।
अच्छा।
जो मुझे बीज मिला था वो ऊपर से बिल्कुल कच्चा था, ऐसा लग रहा था कि ये ऊपरली पच्छी नहीं जमेगी।
और जो हाँ। हाँ।
मगर मैंने सूखे में बोए का पानी देकर जो बोया तो एक एक पच्छी जमी है, बिल्कुल देख लो, कोई छिद्दा नहीं, कुछ नहीं कहीं से।
हाँ। नहीं नए बीज बोने में किसान भाइयों को तभी तो फ़ायदा उसमें रोग या कीट ना आए। अब बार बार स्प्रे ऐसे तो अड़तीस ही बो कर रखेंगे है नहीं?
हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल।
उस हिसाब से तो ग्यारह ज़ीरो पंद्रह सही लग रहा है आपको।
हाँ मुझे तो सही लग रहा है जी, मैं तो इसकी बुआई ज़्यादा करूँगा।
अच्छा पिछले साल इसमें टॉप बोरर की शिकायत थी लेकिन इस बार टॉप बोरर कम दिखाई दिया क्योंकि ज़ीरो दो सौ अड़तीस से भी कुछ टॉप बोरर इन नए बीजों में भी आ रहा है।
हाँ। अरे यार।
अच्छा पी पिचानवे और दिखाओ अपना थोड़ा सा।
चलो।
ये भाइयों इनका पीबी पिचानवे का एक खूड़ है केवल और इन्होंने आजमाने के लिए लगाया है।
आजमाने के लिए लगाया था मैंने बस सिर्फ़।
और देख लो कितनी मोटाई लेकर चल रहा है और इसी खेत में इनका ग्यारह ज़ीरो पंद्रह है और ये शायद ये गन्ना ये पी ये ग्यारह ज़ीरो पंद्रह का और ये है पीवी पिचानवे।
ये पंद्रह का है।
इसकी मोटाई भी काफ़ी अच्छी है। अच्छा इन दोनों में कौन बेहतर लगा कौन सा बेहतर लगा?
मुझे तो जी बढ़वार के हिसाब से भी ग्यारह ज़ीरो पंद्रह ही अच्छा लग रहा है इसके हिसाब से।
अच्छा कोई रेड रोड वगैरह की शिकायत दोनों बीजों में?
हम्म। कुछ नहीं है जी, खेत आपके सामने है, कहीं भी घूम लो, कोई से भी कोने में, पूरे खेत में खेत बंद होया, कहीं भी निकल जाओ।
हाँ। नहीं आपको तो कोई बीज नहीं नहीं बीज भी नहीं बेचते कुछ नहीं।
मुझे तो कहीं दिखाई दिया नहीं। ना ना कोई हाँ बिल्कुल सही।
आप तो बिल्कुल सही बात बता रहे हैं। ये भी नहीं है कि ना हमें बीज बेचना है ये आप तो खुद ही बुआई करेंगे इसकी तो आप तो बिल्कुल सही बात बताएँगे।
हम्म।
तो आप ये बताएँ आपको बीज बिल्कुल अच्छे लग रहे हैं ये दोनों?
हम्म। मुझे तो जी बिल्कुल अच्छे लग रहे हैं।
आगे किसान की सही बात है।
किसान की मर्ज़ी है। हम्म।
तो भाइयों ग्यारह ज़ीरो पंद्रह और पी पचानवे के बारे में किसान भाई ने बिल्कुल सही बात बता दी स्पष्ट। नई ने कहीं बीज बेचना, खुद बोना है ग्यारह ज़ीरो पंद्रह भी, और पी पचानवे की बुआई ये नहीं करेंगे, बिल्कुल मना कर रहे हैं कि पी पचानवे नहीं, ग्यारह ज़ीरो पंद्रह ही हम क्षेत्रफल बढ़ाएँगे और बढ़िया बीज लग रहा है इन्हें। अगर भाइयों आपके यहाँ पर ग्यारह ज़ीरो पंद्रह है तो आप ज़रूर बताएँ, आप उस खेत में कोई रोग कीट वगैरह तो नहीं है और कैसा हो रहा है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद, नमस्कार।